नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे यूटीब चनल पे दोस्तों आज बात करेंगे आंगनवाड़ से जुड़ी वीपीन खबरों की जो है वीपीन राज्यों से पहली खबर है हमारे स्टॉक रजिस्टर छोड़ अब सभी सूचना एदेनी से दूसरी खबर है कार्यकरताओं को दिया जाएगा टीएडी थोड़ी पुरानी खबर है और यह जुड़ी हरियाना से तिसरी खबर हमारे पास है अत्रिक्त मान दे के लिए कमेटी घटित करने के आदेश यह खबर हमारे पास है जार खंड से जो हमारा वीडियो के स्क्री तो इसे यूज़ कर सकते हैं, तो लिए बढ़ते हैं हमारी आंगनवाडी से जुड़ी सी खबरों की तरफ, जो हमारी पहली खबर है वो देहरादून से हैं, पहाडी राज्य उत्राखंड में अब आंगनवाडी के अंदरों को हाई टेक बनाने का काम जोरो पर है, इस दिसा पर है, डिजिटल इंडिया के तरफ और यह है देहरादून से, यह आंगनवाडी कार्या करताओं को ट्रेनिंग दीगी है, एप के बारे में किस प्रकार आपको वर्क करना है, किस प्रकार आपकी डेटाप फीड करने है, साथ ही जो सुचने हैं, आपको इसी अप्लिकेशन को छोड़ कर सभी सुचनाई अब एप के जरीए भागो देंगे, तो यहां पर बतायागा है कि जो स्टोक रजिस्टर है, आपने क्या क्या प्राप्त किया है भी भाग दोवारा, तो आपको स्टोक रजिस्टर में में रखना पड़े, कब आपकी अन्य सुचनाई, उपस् वो अब आपको एप के जरीए देनी होंगे, तो चले बढ़ते हमारी दूसरी खबर की तरफ, तो दूसरी खबर हमारी हरियाना से हरियाना सरकार ने बांगनवाड़े करे करता हूं, उनकी साहिकाओं को बढ़ी रहा दिये, सरकार अब उन्हें सरकारी बैठकों में सामिल हो होने के लिए, अब आपको जो महिने में जितने भी आपके TDA बनेंगे, जितने भी आप किसी मीटिंग के लिए विजीट करेंगे, आपको TDA दे होंगे, तो चले बढ़ते हमारी अन्दिम खबर की तरफ, अन्दिम खबर में बताया गया है कि मुख्यमंत्री के हस्तसेप के पद पर पदोनती के लिए उम्र सीमा बढ़ाने, सेवा दिम वर्ती की उम्र सीमा 62 साल करने, उन्हें जीवन जोती योजना वै, परधान मंत्री सुर्क साभी मा योजना लाब देने के नितिस्ती हैं, तो ये खबर है जार खंड से, जहां मुख्यमंत्री ने सेविकाओं के मान दे के लिए कमेट्री के गठित करने के आदिस लिए, उम्मीद करता हूँ, वीडियो को पसंदा है, पसंदा है तो लाइक करें, शेयर करें, थैंक्स वोचिंग, टेक क्यार, बाइ-बाइ